Hello everyone, welcome to my YouTube channel CG GYAN. So आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Class-4th के English के बुक का lesson -4 माइस। सो आइए इस लेसन को हम स्टार्ट करते हैं। ओके, माइस मिस होता है। सो, बच्चों देखिए, माइस, माइस मिस होता है चूहे। ओके, जो आप M O U S C mouse पढ़ते हो उसका मतलब चूहा होता है, ठीक है, एक चूहे को बोलते हैं। और माइस मिस होते हैं चूहे, मतलब बहुत सारे चूहे होंगे, देखिए, तो उसे माइस बोला जाएगा। Okay, I think mice are rather nice, their tails are long, their faces small, they haven't any chin at all, their ears are pink, their teeth are white, they run about the houses at night, they nibble, nibble things they should not touch, and no one seems to like them much, but I think mice are nice. Okay, so आइए अब इसके हम English To Hindi Explanation को समझ लेते हैं। ओके, I think माइस, मुझे चूहा लगता है, है ना। I think माइस मतलब मैं सोचती हूँ, ठीक, कि चूहे आर रेदर नाइस। ओके, क्या होते हैं? अच्छे होते हैं, ठीक है। मैं ऐसा सोचती हूँ कि चूहे थोड़े अच्छे होते हैं। Their tales are long, उनकी पूंछ लंबी होती है, ठीक है। देखिए इस पिक्चर में आप देख पा रहे हो ना, चूहे, चूहे की पूंछ क्या होती है, लंबी होती है, ठीक है। Their faces small, उनके चेहरे छोटे होते हैं। कैसे होते हैं बच्चों? देखो फेस कितना छोटा है, ठीक है। आपने माइस देखा है ना, चूहा देखा है, ठीक है, उसके फेस स्मॉल होते हैं, छोटे होते हैं। They haven't any chin at all, they haven't any, उनके पास कोई चिन एट ऑल। चिन मिस होता है बेटा, क्या होता है चिन मिस? हम्म, ये थोड़ी है ना, तो उनके पास कोई चिन नहीं होता, ठीक है। Their ears are pink, और उनके कान कैसे होते हैं? ईयर्स मिस होता है कान, कान गुलाबी होते हैं, ईयर्स पिंक होते हैं। Their teeths are white, teeth means होता है दांत और वाइट मिस होता है सफ़ेद, तो their teeths are white, उनके दांत सफ़ेद होते हैं, है ना। They run about, वे दौड़ते हैं, ठीक है। The house at night, ठीक है, वो रात में क्या करते हैं, पूरे घर में इधर से उधर दौड़ते रहते हैं। ओके, आपके घर में भी दौड़ते हैं ना। दे निबल्स थिंग्स, वे चीज़ें निगलते हैं, ठीक है। निबल्स मीन्स निगलना होता है, तो वो चीज़ों को क्या करते हैं, निगल लेते हैं। They should not touch, और उन्हें छूना नहीं चाहिए, ठीक है। एंड नो वन सीम्स, और कोई उन्हें और कोई नहीं लगता, ठीक है।
To like them much, उन्हें कोई ज़्यादा पसंद नहीं करता। But I think mice are nice, लेकिन मैं सोचती हूँ, है ना, मुझे लगता है कि चूहे क्या होते हैं, अच्छे होते हैं, ठीक है, लेकिन मुझे चूहा चूहा लगता है अच्छे हैं, ठीक है। सो, एक और बार देख लेते हैं। देखो बेटा, इस लेसन में हम पढ़ रहे हैं माइस के बारे में, मतलब चूहों के बारे में। तो इसमें बताया जा रहा है जो चूहे होते हैं, ठीक है, वो थोड़े अच्छे होते हैं। उनकी टेल मतलब उनकी पूंछ लंबी होती है, उनके फेस स्मॉल होते हैं, छोटे होते हैं, है ना, और उनके चिन नहीं होते, ठीक है, और उनकी आइज़ देखो, उनकी ईयर्स पिंक होते हैं, है ना, उनकी टिथ वाइट वाइट होती है, और वो पूरे नाइट में हमारे घर में क्या करते रहते हैं, इधर से उधर दौड़ते रहते हैं, ओके। और कुछ चीज़ों को भी इधर कुछ देखेंगे तो उसको निगल जाते हैं, खा जाते हैं और कुतरते हैं, ओके। और हमें उन्हें नहीं छूना चाहिए, है ना। एंड, um, उन्हें क्या करते हैं, कोई भी उन्हें छूना नहीं चाहता, ठीक है, उन्हें नहीं छूना चाहिए। और कोई भी टू लाइक देम मच, और कोई क्या नहीं करते, उन्हें ज़्यादा पसंद नहीं करता। लेकिन मैं सोचती हूँ कि जो चूहे होते हैं वो अच्छे होते हैं, ठीक है। सो बेटा इस लेसन में हम इस, um, लेसन का एक्सरसाइज भी देख ही लेते हैं, ओके, उसे भी हम कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। सो देखो क्या लिखा है, find the opposite of the word from the poem, okay. कविता से शब्दों का क्या करो, विपरीत शब्द खोजो, ओके। विपरीत मतलब विलोम शब्द, ठीक है, अपोजिट मीन्स विलोम होता है, विपरीत होता है, ठीक है। सो यहाँ पे लिखा शॉर्ट, शॉर्ट मीन्स क्या होता है, कम, ठीक है। तो कम का क्या हो जाएगा, शॉर्ट का हो जाएगा लॉन्ग, है ना, मतलब लंबा। तो हम लिखेंगे यहाँ L O N G E, short का अपोजिट होता है बेटा लॉन्ग, ओके। अब देखिए यहाँ बी नंबर में है ब्लैंक, ब्लैक मीन्स होता है काला, ठीक है। तो काला का क्या हो जाता है उल्टा, सफ़ेद, ठीक है। तो हम इसको क्या लिखेंगे, सफ़ेद को English में बोलते हैं वाइट, तो W H, one second, W H I T E, white, okay. आप भी अपने बुक में फिल कर लो, ओके, पेंसिल से लिख लो। डिसलाइक, डिसलाइक मीन्स होता है बेटा नापसंद, ओके। तो नापसंद का अपोजिट क्या होगा, पसंद, है ना, और हम इसे English में बोलेंगे लाइक, ओके। क्या बोलेंगे बच्चों, लाइक। तो लिखो spelling L I K E, like, okay. And D है बेटा आपका big, B I G big, big means होता है बड़ा, तो बड़ा का अपोजिट क्या होगा, छोटा, और छोटे को हम English में क्या बोलते हैं, small, very good, S M A double L, small, small means छोटा, ओके। सो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन है Find the parts, sorry, find the part of the body of mice that are mention in the poem. इसमें बोला है पोयम में जो उल्लेखित चूहों के शरीर के कुछ हिस्सों को ढूंढे, ठीक है। आपने ये पोयम पढ़ा ना, देखो, ठीक है, ये देखिए इस पोयम को आपने पढ़ा तो आपके इस पोयम में ये देखो ये माइस है, तो माइस चूहे की बॉडी पार्ट्स नेम आपको दिखा होगा जैसे, ठीक है। उनको क्या करना है, उन पार्ट्स को, शरीर के अंगों के नाम को लिखना है, ठीक है, आपको इसमें। तो आइए हम लिखते हैं, ठीक है। सो क्या क्या देखा था हमने पोयम में? टेल, है ना, किसका टेल बेटा? चूहे का, है ना, ठीक है। तो आप यहाँ लिखोगे T A I L, tail. First क्या है, टेल मिस होता है पूंछ। सेकंड क्या देखा था हमने? Face, F A C E, face, okay. Face means होता है मुंह, उनका चेहरा, ठीक है। थर्ड देखा था बेटा हमने ear, pink ear, E A R S, ears, ears means होता है बच्चों कान, ठीक है। And fourth, just a minute, fourth था टिथ, वाइट टिथ मेंशन हुआ है ना पोयम में, ठीक है। तो आप लिखोगे W H I, sorry sorry erase कर लेना, आप लिखोगे T double E T H, teeth, teeth means होता है बच्चों दांत। एंड फिफ्थ, पांचवा देखा था हमने चिन, चिन मीन्स होता है ठुड्डी, ये दाढ़ी है ना जो आपके मुंह के नीचे है, C H I N S, chins, chins means होता है ठुड्डी, ओके। सो इसके हम थर्ड क्वेश्चन को देख लेते हैं, ओके। थर्ड क्वेश्चन क्या है? Fill in the blanks with the name of animals. आपको क्या करना है, इस ब्लैंक्स को भरना है। ये देखो ये ब्लैंक खाली स्थान दिख रहा है, इसको भरना है। किससे भरना है? जान-, जानवरों के नाम से, है ना, ठीक है। तो चलिए हम भरते हैं, ओके, भरेंगे ना, ठीक है। फर्स्ट है बेटा लीव ऑन ट्रीज, है ना, लीव ऑन ट्रीज, जो पेड़ों पे रहते हैं हम उन्हें क्या कहते हैं, कौन सा एनिमल है जो पेड़ पे रहता है? वाह, very good, monkey, M O N K E Y, monkey, monkey means बंदर। तो monkey live on trees, monkey बंदर पेड़ पर रहते हैं, ठीक है। सेकेंड है बेटा live in canals, canals means होता है जो कैनल्स में रहते हैं, ठीक है। तो कैनल्स में कौन रहता है बच्चा? डॉग, वेरी गुड। तो लिखिए डी ओ जी, जो इधर उधर भी रहते हैं, है ना, कहीं पे भी गली में भी रह जाते हैं, तो dog, dog live in canals, ठीक है। अब देखिए थर्ड में क्या है, Sleep in their shed. Shed means तबेला होता है, ठीक है। जो अपने शेड में सोता है उसे क्या कहते हैं हम? Cow. Very good. C O W, cow. Cow means होता है गाय, ठीक है। तो गाय अपने शेड में सोती है, ठीक है। Fifth, fourth, live in the hole. Okay, जो छेद में रहते हैं उन्हें क्या कहते हैं, है ना, जो होल्स में रहते हैं, माइस। हाँ, वेरी गुड, चूहे रहते हैं। तो आप लिखिए M I C E, mice. Mice चूहे छेद में रहते हैं, ठीक है। फिफ्थ, लिव इन डैन, गुफा। डैन मीन्स होता है गुफा, ठीक है। तो गुफा में कौन रहता है? शेर। ओके, वेरी गुड। तो हम लिखेंगे lion, L I O N, lion. Lion live in den मतलब शेर गुफा में रहते हैं, ठीक है। एंड सिक्स नंबर क्या लिखा है? लिव इन स्टेबल, तबेले, है ना। स्टेबल्स में, में कौन रहता है तबेले में? हॉर्स। वेरी गुड। तो यहाँ लिखिए आप H O R S E, horse. Horse means होता है बेटा घोड़ा, ठीक है। तो घोड़ा अस्तबल में रहते हैं तबेल, ठीक है। वेरी गुड। अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं फोर्थ नंबर। फोर्थ क्वेश्चन क्या पूछा है? Which of the, one second, which of the statements about mice are true, tick against, tick right against the correct statement, है ना। तो इसमें बोला है कि which of the statement about mice are true, mice के बारे में कौन सा स्टेटमेंट, कौन सा सेंटेंस सही है, है ना, उसके आगे हमको ऐसे ट्रू मतलब टिक करना है, सही का निशान लगाना है, ठीक है। तो आइए करते हैं। क्या है first, mice have short tail. क्या माइस के चूहे की छोटी पूंछ होती है? हुँ? हमने लेसन में क्या पढ़ा था? क्या है लेसन में? एक मिनट, क्या लिखा है? देयर टेल्स आर लॉन्ग, उनकी पूंछ कैसी होती है? लंबी होती है, है ना। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, क्या करेंगे? रॉन्ग, ठीक। माइस हैव शॉर्ट टेल्स, तो नहीं, चूहों की छोटी पूंछ नहीं होती है, ठीक है। Mice have a big chin, चूहों के पास एक बड़ी ठोड़ी होती है क्या?
नहीं होती ना, ठीक है, तो आप इसके आगे कट करेंगे, मतलब ये रॉन्ग है। थर्ड है बेटा माइस हैव पिंक ईयर्स, है ना, चूहों के पास गुलाबी कान होते हैं। यस इट इज़ ट्रू, ये सही है, तो आप इसके आगे ये राइट का साइन लगाना, ठीक है। Fourth, mice run about the house at night, चूहे रात में घर में दौड़ते हैं। Yes it is also true, हाँ तो आप इसके आगे ट्रू करोगे, है ना, सही का निशान लगाओगे। Fifth, mice nibbles everything they find in the house, है ना, चूहे हर चीज़ कुतरते हैं जो उन्हें घर में मिलती है। निबल्स मीन्स कुतरना, ठीक है, चबा वो खा जाते हैं, निगल लेते हैं, ठीक है। तो क्या ये सही है? हम्म, वेरी गुड, सही है, हम इसके आगे राइट लगाएंगे। Six, everyone likes mice, हर कोई चूहों को पसंद करता है, नहीं, ठीक है, तो आप इसके आगे कट कर देना, ठीक है। सो ये वाला भी हो गया। आइए हम फिफ्थ नंबर देख लेते हैं, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है बच्चों? राइट द राइमिंग वर्ड्स। आपको इसमें क्या करना है? राइमिंग वर्ड्स लिखने हैं। क्या करने हैं? राइट द राइमिंग वर्ड्स, ठीक है। राइमिंग वर्ड मतलब समझते हैं ना, एक समान ध्वनि वाले शब्द, ठीक है। सो, इसमें क्या है? फर्स्ट माइस, देखिए माइस, नाइस, राइस, प्राइस, ठीक है, ये आपके लिए किया हुआ है। तो माइस मीन्स चूहे, नाइस मीन्स अच्छा, राइस मीन्स चावल और प्राइस मीन्स मूल्य, है ना, कीमत। सो सेकंड है स्मॉल, स्मॉल मीन्स छोटा, तो इसका क्या हो जाएगा राइमिंग वर्ड्स लिखिए, W A double L wall, ठीक है। फिर लिखिएगा S T A double L stall, फिर लिखो बेटा B A double L ball. Okay, three three rhyming words देने हैं तो हमने दे दिया स्मॉल का बॉल, स्टॉल और बॉल, है ना। स्मॉल मीन्स छोटा, वॉल मीन्स दीवार और स्टॉल मीन्स दुकान और बॉल मीन्स गेंद। ओके, सो थर्ड है वाइट, वाइट मीन्स होता है सफ़ेद, तो इसका राइमिंग वर्ड हो जाएगा राइट, लिखिए R I G S T right. Okay, next N I G S T night, night means रात। And third B R I G H T bright, bright means उज्जवल, ठीक है, वेरी गुड। एंड यहाँ जो है फोर्थ है टच, टच मीन्स होता है स्पर्श करना, छूना, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा बच्चों rhyming words? C L U E Sorry C L U C H, okay. Clutch, clutch means clutch. M U C H much, much means, much means बहुत, है ना। फिर S U C H such, such means ऐसा, ठीक है। तो इसका हमने देख लिया क्या क्या था टच का, क्लच, मच, सच, ओके। अब देखिए हम देख लेते हैं माउस का, किसका, माउस, ठीक। तो माउस मीन्स होता है चूहा, ओके। इसके राइमिंग वर्ड्स होंगे house, H O U S E house, फिर C A U S E couse, ठीक है, और S P O U S, P O U S E, ठीक है, स्पाउस, ठीक है। देखो माउस मीन्स चूहा, हाउस मीन्स मकान, है ना, या घर, और काउस मीन्स होता है कारण, ठीक है, कॉसेस कारण, और स्पाउस मीन्स होता है बेटा, स्पाउस मीन्स पति या पत्नी, ठीक है। सो फोर्थ क्वेश्चन भी, अब फिफ्थ क्वेश्चन भी हो गया आपका। अब हम देख लेते हैं question number six, okay. Question number six क्या है, here is the picture of mouse. यहाँ क्या है, एक माउस, एक चूहे की पिक्चर दी गई है। देख रहे हो ना, यहाँ पे एक चूहे का तस्वीर है। लेबल द पिक्चर, तो आपको क्या करना है, इसको लेबल करना है ऐसे, ठीक है। ये लेबल क्या हो गया, इसको आपको लिखना है with phrases from the poem. जो पोएम में फ्रेसेस लिखे हुए हैं, जो दिए हुए हैं इसके बारे में, है ना, जो वाक्यांश सात तस्वीर को क्या करना है, इसको लेबल करना है, ठीक है। माउस का तस्वीर दिख रहा है आप लोगों को, देखो एक किया हुआ है वाइट टीथ, ठीक है। यहाँ पे माउस का क्या है, एक सफ़ेद टीथ है, ठीक। तो हम सेकंड बॉक्स में लिखेंगे, ये क्या है बेटा, ये क्या है, ये है पिंक ईयर, ओके। तो हम लिखेंगे P I N K, okay, pink E A R, pink ear, pink ear means गुलाबी कान, वेरी गुड। अब देखो ये क्या है, ये लॉन्ग टेल, हमने पोएम में पढ़ा था ना लॉन्ग टेल, तो आप लिखेंगे L O N G long T A I L long tail, okay. And ये वाला क्या है बेटा, वन सेकेंड, है ना, ये जो है आपका, ये है फेस, वेरी गुड। तो लिखिए F A C E face, okay, ठीक है।
तो वेरी गुड, बहुत अच्छे, आप लोगों ने सब कुछ बता दिया। ये माउस है, माइस, माउस का क्या है? Pink ear, white teeth, face, long tail. Okay, तो इस लेसन का हमने क्या कर लिया, सारा एक्सरसाइज कर लिया है ना, और साथ ही साथ हमने इस लेसन को सम, इस लेसन के एक्सप्लेनेशन को भी समझ लिया है, ठीक है। तो आप क्या कीजिए, अगर आपको ये लेसन समझ आया और आप इसके क्वेश्चन आंसर को लिख पाए हैं तो आप इस वीडियो को क्या करें, शेयर करें ताकि दूसरे बच्चों तक भी ये उन वीडियो पहुंच सके और उनकी हेल्प हो सके। So thank you for watching this video. Like, comment and share please.